नमस्कार दोस्तों, अनुराधा किचन में आपका स्वागत है। और मैं आज बनाने जा रही हूँ पकौड़ी, कढ़ी पकौड़ी। बहुत ही इजी रेसिपी है। तो इसके लिए लिया है मैंने ये आधा कप बेसन। तो ये मैंने अच्छे से छान के ले लिया है। अब ले रही हूँ साथ में ही एक कप दही। तो फ्रेंड्स, मैंने जितना बेसन लिया उसका डबल दही लिया। अगर आपके पास खट्टी दही है तो आप जितना बेसन उतना ही दही इस्तेमाल करें, क्योंकि ज़्यादा खट्टे मैंने नॉर्मल दही का इस्तेमाल किया है, इसलिए मैंने बेसन का डबल दही लिया। अब ले रही हूँ फ्रेंड्स इसमें चार कप पानी। तो एक कप दही में चार कप पानी डाल रही हूँ। वहाँ पे ये, ये हमेशा मेजरमेंट याद रखें फ्रेंड्स। जैसे मैं कटोरी से अगर मेजरिंग करूँ तो कटोरी से जिससे आप मेजरिंग करो तो ये मेजरिंग आप ध्यान में रखो। तो चलिए फ्रेंड्स इसे मिक्सर जार में ग्राइंड कर लेती हूँ। तो देखिए मैंने मिक्सर जार में ग्राइंड कर लिया। अब इसे अच्छे से रेस्ट करने के लिए रख देती हूँ और इधर पकौड़े के लिए बेसन तैयार कर लेती हूँ। तो इस मैंने लिया है एक कप करीब बेसन। तो देख सकते हैं पकौड़े वाली कढ़ी बहुत ही टेस्टी बनता है और बहुत ही इजी है बनाना फ्रेंड्स। लेकिन इसमें हमें ध्यान रखना है कि मेरा परफेक्ट कढ़ी बनना चाहिए। तो चलिए इसे बेसन का डोर बना लेते हैं। तो इसके लिए लिया मैंने आधा चम्मच जीरा, उसको हाथ से क्रश करके डाला। अब डाल रही हूँ एक पिंच बराबर हल्दी ताकि कलर आ जाए। साथ में ही डाल देंगे फ्रेंड्स आधे छोटी चम्मच अजवाइन। अजवाइन से फ्लेवर अच्छा आता है और टेस्ट भी अच्छी आती है। अब इसे डोर बना लेंगे। मैं फ्रेंड्स इस जगह भूल गई हूँ कि हींग, एक पिंच हींग भी डाल दें। अब इसे मैं डोर बना लेती हूँ और देखिए एक ही बार पानी नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके इसे हमें पकौड़ी की तरह इसे बेसन को, और हमें तब तक इसे फेंटना है जब तक कि हम अच्छे से, और जितना फेंटेंगे फ्रेंड्स उतना ही स्पंज, उतना ही पकौड़ी मुलायम होता है। तो इस तरह हम फेंटते रहेंगे, करीब पाँच मिनट तक इसको हम फेंटेंगे। ना तो इसे बेकिंग पाउडर देना है ना बेकिंग सोडा, बिल्कुल इसको फेंट के ही बैटर तैयार करेंगे ताकि रुई जैसा सॉफ्ट हो जाए। तो फ्रेंड्स देखिए मैं अब डाल रही हूँ एक चौथाई चम्मच नमक, आप अपने स्वाद अनुसार डालें। इसे भी मेल्ट कर देती हूँ। देखिए मेरा पकौड़ी का बेटर तैयार हो गया है। साथ में ही तेल रख दिया था कढ़ाई में गर्म होने के लिए। तो देखिए मेरा तेल गर्म हो चुका है। तेल हमें आधा ही रखना है फ्रेंड्स, ताकि पकौड़ी आधा डूबे, पूरा पकौड़ी डूबना नहीं चाहिए। तो देखिए इसी तरह से इसे छोटे छोटे बॉल साइज में आप इसे डाल लें। तो इस तरह मैं डाल रही हूँ, देख सकते हैं आप।
देखिए फ्रेंड्स, मैंने सारे बेसन की पकौड़ी डाल दी है। अब इसे मीडियम फ्लेम पे फ्राई करना है, हाई फ्लेम पे नहीं, मीडियम फ्लेम पे इसे फ्राई होने देंगे जब तक कि गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। मैं पकौड़ी अपने आप पलट गया और देख सकते हैं मैं थोड़ी सी चला दिया तो पकौड़ी फ्राई होके तैयार हो गया है फ्रेंड्स। अब चलिए इसे निकाल लेती हूँ। और बहुत ही इजी है पकौड़े वाले कढ़ी बनाने। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन ऑन कर लें कि मेरे जब भी न्यू वीडियो डालें तो आपको नोटिफिकेशन पहुँच। कढ़ी बनाने के लिए लिया है मैंने एक चम्मच तेल। तेल गरम होने देती हूँ। अब ले रही हूँ इसमें सरसों के दाने, चार पांच कड़ी पत्ते और चार हरी मिर्च लंबे साइज में काट के। तो देखिए फ्रेंड्स, अब इसे डाल देती हूँ और इसे अच्छे से फ्राई होने देती हूँ जबकि सरसों के दाने अच्छे से चटक जाए। तो देखिए मेरा सरसों के दाने चटकने लगे हैं और फ्राई भी हो गया है। अब इसमें डाल रही हूँ एक चौथाई चम्मच जीरा। जीरे को भी अच्छे से भूनने देंगे, फ्राई होने दें। तो इसमें मैंने बहुत ही कम तेल यूज किया है कढ़ी में फ्रेंड्स, बहुत ही कम तेल मसाला लगता है और बहुत ही इजी तरीके से बन जाता है। जीरा और सरसों अच्छे से पक गया। अब डाल देंगे जो मैंने मिक्सर जार में ग्राइंड करके रखा था बेसन और दही। तो फ्रेंड्स ये ग्राइंड इसलिए किया कि वो दही कभी-कभी कढ़ी में क्या होता है, फट जाता है, तो इसे फटेगा नहीं और अच्छे से बन जाएगा। देखिए तो मैंने इसे चल हाई फ्लेम पे इसे चलाते रहेंगे जब तक कि ये कढ़ी अच्छे से पक ना जाए। और इसमें कच्चा बेसन है तो इसे अच्छे से हमें हमें इसे 10 मिनट तक हाई फ्लेम पे ही पकाना है ताकि अच्छे से पक जाए और कच्चापन ना रहे। तो देखिए मेरा कढ़ी पक के तैयार हो गया है। अब इस में डाल रही हूँ मैं पकौड़ी। तो कढ़ी बन के तैयार हो गया फ्रेंड्स। अब बारीक कटी हुई धनिया पत्ती और फिर इसे चला देंगे। कढ़ी को तब तक हम पकाते रहेंगे फ्रेंड्स जब तक कि कढ़ी हमारे सॉफ्ट ना हो जाए। तो देखिए कढ़ी मेरा सॉफ्ट हो चुका है और अब अच्छे से पक गया है। तो फ्रेंड्स इसमें मैंने अभी तक नमक नहीं डाले, आप इतना ध्यान रखें कि पहले नमक डाल देते हैं तो दही फट जाती है। अब मैं डाल रही हूँ लास्ट में एक चम्मच नमक। जब भी कढ़ी बनाए फ्रेंड्स तो लास्ट में ही नमक डालें। अब इसे नमक को अच्छे से मिक्स कर देती हूँ और थोड़ी देर पकने देती हूँ ताकि अच्छे से नमक अब्जॉर्ब हो जाए। तो देखिए मेरा कढ़ी बन के तैयार हो गया। अब इसमें डाल रही हूँ मैं तड़का। तो आप चाहे तो तड़का डाल सकते हैं, अगर आप पसंद नहीं करते हैं तो नहीं भी डाल सकते हैं, स्किप कर दें। तो देखिए कढ़ी पकौड़ी बन के तैयार हो गया। अब इसमें मैं थोड़ी सी डाल रही हूँ बारीक कटे हुई धनिया पत्ती।
छिड़क रही हूँ। तो सर्व के लिए तैयार हो गया है। मैंने गैस को ऑफ़ कर दिया है। अब इस चलिए फ्रेंड्स देख लेते हैं कि कढ़ी कितना सॉफ्ट बना है। तो देखिए मैं दिखाती हूँ आपको। तो कढ़ी बिल्कुल ही सॉफ्ट बना है और बिल्कुल मैंने ना तो बेकिंग सोडा यूज़ किया है ना बेकिंग पाउडर। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ना ना भूलें। तो देखिए ये ये कढ़ी पकौड़ी बनके तैयार हो गया है फ्रेंड्स। कमेंट में ज़रूर बताएं कि मेरी रेसिपी आपको कैसा लगा। तब तक के लिए बाय।